राजस्थान के सुजनगढ़ से एक व्यक्ति एक ट्रेन में अपनी सफर की शुरुआत करता है और उसके बाद जब वो ट्रेन आरा स्टेशन क्रॉस करती है तब उस व्यक्ति को नींद आ जाती है। पटना स्टेशन पर जब उसकी नींद खुलती है तब उसकी दो ट्रॉलियां गायब हो जाती हैं। उस दो ट्रॉली में दो किलो सोना जिसका कीमत लमसम एक करोड़ है, पांच किलो चांदी जिसका कीमत लमसम तीन लाख है और एक छोटा सा टिफिन बॉक्स जिसमें दो लाख रुपए कैश रखा हुआ था, वो सब गायब रहता है। राजस्थान के सुजनगढ़ से जब यात्रा शुरू हुई थी तब उस व्यक्ति ने सोचा था कि जो ज्वेलरी उसको मिला है बंटवारा में वो लेकर वो असम के कामाख्या पहुंच जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। आरा स्टेशन क्रॉस किया, उस व्यक्ति को नींद आई और पटना जंक्शन पर जब वो उठता है तब मालूम पड़ता है कि दो ट्रॉली और एक छोटा सा टिफिन बॉक्स जिसमें कैश रखा हुआ था वो गायब हो चुका है और उसको लमसम सवा करोड़ रुपए का नुकसान हो चुका है। आप समझ लीजिए इस बात को, ट्रेन में सफर सब लोग करते हैं, लेकिन अभी जो मामला आपको हम बता रहे हैं वो इतना भयंकर है कि अगर आप सुनेंगे तो आज के बाद जब ट्रेन में बैठेंगे तो एकदम डरते हुए सहमते हुए बैठेंगे। राजस्थान का एक स्टेशन है सुजनगढ़, वहां सुजनगढ़ से मनोज जी अपने दोस्त के साथ जा रहे थे असम के कामाख्या। मनोज जी के पास एक करोड़ का सोना था, वो सोना उन्होंने ट्रॉली बैग में रखा हुआ था। दो ट्रॉली बैग था, एक ट्रॉली बैग में सोना था, एक ट्रॉली बैग में चांदी था, एक छोटा सा टिफिन बॉक्स था, उस टिफिन बॉक्स में दो लाख रुपए नगद थे। मनोज जी जा रहे थे कामाख्या, राजस्थान में वो रहते हैं और राजस्थान में उनके परिवार का ज्वेलरी का बंटवारा हुआ था और वही ज्वेलरी लेकर वो असम के कामाख्या जा रहे थे और ट्रेन नंबर था पंद्रह छह सौ तेईस, सेकेंड एसी कोच था और कोच नंबर ए टू था, बर्थ नंबर अट्ठाईस था। ये सारी जानकारी इसीलिए आपको हम बता पा रहे हैं क्योंकि मनोज जी ने केस किया है रेलवे में जाकर। उसके बाद मनोज जी जा रहे थे असम की कामाख्या वो सब ज्वेलरी लेकर, लेकिन आरा स्टेशन पर उनकी नींद लग, उनको नींद लग जाती है और ट्रेन तीन घंटे छत्तीस मिनट लेट चल रही थी। आरा स्टेशन पर वो सोते हैं और जब उनकी नींद खुलती है पटना जंक्शन पर और उस वक्त टाइम हो रहा था सुबह छह बजकर छब्बीस मिनट, तब वो पाते हैं कि उनका दोनों ट्रॉली, उनका टिफिन बॉक्स गायब है। उसके बाद मनोज कुमार जैन जी जो राजस्थान से एक करोड़ का सोना लेकर जा रहे थे, उनकी हवाई गुम हो गई और उनको लगा कि अब क्या करें हम। वो परेशान हो गए। वो जाकर एफआईआर दर्ज कराते हैं, वो जाकर लिखित में देते हैं कि मैं इस ट्रेन नंबर से इस सीट पर बैठकर जा रहा था, मेरे पास दो ट्रॉली बैग था, एक ट्रॉली बैग में एक करोड़ का सोना था, दूसरे ट्रॉली बैग में पांच किलो चांदी था और छोटा सा टिफिन बॉक्स जिसमें दो लाख रुपए कैश था। और आरा स्टेशन पर जब मैं जगा था तो वो ट्रॉली मेरे पास थी, लेकिन जिस जैसे ही मुझे नींद आई और पटना जंक्शन पर मैं उठता हूं तो मैंने पाया कि दोनों ट्रॉली बैग और छोटा सा टिफिन बॉक्स गायब हो गया है।
अब क्या है, अब उसकी जांच हो रही है। जांच में सीसीटीवी फुटेज को खंगाला खंगाला जा रहा है कि आखिर ये सब कैसे कैसे हुआ है। ये पता लगाने का प्रयास हो रहा है कि आखिर उस बोगी से कोई ऐसा है क्या जो बैग और टिफिन बॉक्स लेकर निकला है। अब तक कुछ नहीं हो पाया है, लेकिन आप समझ जाइए, मनोज जैन जी का 1 करोड़ का सोना जैसे चोरी हुआ, वैसे कहीं आप भी आरा में सो जाएंगे तो पटना पहुंचते पहुंचते चोरी हो जाएंगे। हो सकता है कि आपके शरीर को भी चोर चुरा ले जाए। बाकी सुशासन की सरकार में कब क्या हो जाए किसी को नहीं पता है। हर चीज के लिए सरकार को दोष नहीं दिया जा सकता है, लेकिन सोचिए कि ट्रेन में मिडिल क्लास लोग सफर करता है, अपना हर कुछ लेकर सफर करता है। एक आदमी जो राजस्थान का है, बिहार का भी नहीं है, राजस्थान से असम के कामाख्या जा रहा है, अपने पारिवारिक ज्वेलरी का बंटवारा जब हुआ तो वो ज्वेलरी लेकर अपने घर जा रहा था और उसके बाद रास्ते में ही उसके दोनों ट्रॉली बैग को और 2 लाख रुपए कैश को उड़ा लिया गया। अब वो परेशान है, रेलवे वाले कैसे पता लगाएंगे इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है। लेकिन आप समझ लीजिए इस बात को कि अगर आप भी सफर करते हैं तो आपको एकदम सावधान रहना है, कब कौन आपका ट्रॉली, आपका बैग, आपका पैसा, आपका रुपया, आपका सामान लेकर गायब हो जाए, इसके बारे में कुछ भी कहा नहीं जा सकता है। बाकी पुलिस वाले प्रयास कर रहे हैं कि मनोज जी का सामान मिल जाए, लेकिन अब वो सामान मिलेगा कि नहीं इसके बारे में भी कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। कोई अपडेट आएगी तो आपको हम इतला करेंगे। आप जनता जंक्शन देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।